आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
What are immediate and contributory cause of diseases? Give one example of each. यहाँ पे पूछा गया है कि immediate और contributory कॉज जो है वो डिजीज के क्या-क्या होते हैं और उसके एग्जाम्पल जो है वो क्या है। तो बेसिकली अगर हम लोग immediate कॉज का बात करें तो immediate कॉज जो है ये बेसिकली प्राइमरी फैक्टर्स को इंक्लूड करता है और प्राइमरी फैक्टर्स जो कि डिजीज को कॉज करता है उसको हम लोग कहते हैं कॉजेज अ डिजीज, उसको हम लोग कहते हैं immediate फैक्टर या फिर immediate कॉज। जैसे कि यहाँ पे हो सकता है कि कोई भी वायरस, कोई भी बैक्टीरिया या फिर कोई भी ऐसा प्रोटोजोआ जो कि बॉडी को इफेक्ट करता है, या फिर इन सभी को छोड़ के हम कह सकते हैं कि जो एक्सटर्नल पार्टिकल्स होते हैं अगर वो एक्सटर्नल बॉडीज भी हमें इफेक्ट करता है तो वो सारे हो जाते हैं immediate कंट्रोल में। और जैसे कि फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि जो, जो डिजीज है यहाँ पे डायरिया, डायरिया का बात करें तो डायरिया एक ऐसा डिजीज है जो कि यहाँ पे ई कोलाई से होता है। तो इसका मतलब है कि ई कोलाई जो है वो इसका immediate फैक्टर है या फिर immediate कॉज है जो कि डायरिया को परफॉर्म कर रहा है। और इसी के हिसाब से हम दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये लिख सकते हैं कि प्राइमरी फैक्टर्स में क्या होता है कि दो टाइप के पार्ट्स यहाँ पे दिखाई देते हैं। एक होता है जिसे कि हम लोग इन्फेक्शियस के नाम से जानते हैं और दूसरा यहाँ पे कॉज जो है वो नॉन इन्फेक्शियस भी हो सकता है। और नॉन इन्फेक्शियस जो है ये एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं जो कि म्यूटेशंस क्रिएट करते हैं, जैसे यूवी रेस। तो ये हो जाता है हमारा immediate कंट्रोल या फिर कॉज ऑफ डिजीज। वहीं पे अगर हम लोग contributory कॉज का बात करें तो contributory कॉज जो होते हैं ये ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि डायरेक्टली तो डिजीज को कॉज नहीं करते हैं, लेकिन क्या होता है कि ये कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं और इस कंडीशन प्रोवाइड से ही क्या होता है कि डिजीज जो है वो टेक प्लेस करता है, टेक प्लेस अ डिजीज। तो बेसिकली हम कह सकते हैं तो ऐसे कंडीशंस को हम लोग contributory कॉज कहते हैं जो कि बेसिकली डिजीज होने के लिए कंट्रीब्यूट करता है ऐसे सिचुएशंस। तो, अ, चलिए देखते हैं कि इसके एग्जाम्पल्स में क्या आते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कोई भी अगर कॉन्टेमिनेटेड वाटर होता है तो कॉन्टेमिनेटेड वाटर जो है ये डिजीज अगर ना भी कॉज करे तो उस कॉन्टेमिनेटेड वाटर से बहुत सारे ऐसे, अ, डिजीज कॉजिंग वायरस या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फिर डिजीज को कॉज करते हैं। तो मेनली यहाँ पे कॉन्टेमिनेटेड वाटर जो है ये contributory कॉज है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने के लिए। वहीं पे हम कह सकते हैं कि जो अनहेल्दी कंडीशंस होते हैं। अनहेल्दी कंडीशंस के बाद जो इम्प्रॉपर डिस्पोजल्स होते हैं, इन सभी के वजह से क्या होता है कि डिजीज जो है वो टेक प्लेस करता है और इन सभी को यहाँ पे कहा जाता है contributory कॉजेस। तो ये हो जाता है बेसिकली डिफरेंसेस जो कि यहाँ पे पूछा गया है क्वेश्चन में, और इसी को हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।